नमक में पोहा डालते ही बाज़ार में पाँच सौ रुपये मिलने वाली चीज़ आप घर पर मात्र बीस रुपए में बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना किसी झंझट के। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस घर पर रखी कुछ ही चीज़ों का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले पोहे लिए हैं और पोहे को जो है अच्छे से वॉश कर लेना है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी के लगभग पोहे का इस्तेमाल किया है। पोहे को आप दो तीन बार अच्छे से वॉश कर सकते हैं ताकि इसमें जितनी भी गंदगी है, जो सफ़ेद पानी है, सारा का सारा निकल जाए। अब आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा जो है ड्राई होने के लिए रख देना है। आप चाहे तो सूखे पोहे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी अच्छा बनेगा, लेकिन मुझे लगता है कि जो चीज़ें हम खा रहे हैं वो एकदम साफ़ सुथरी होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा ड्राई होने के लिए रख दिया है। अब आपको एक कढ़ाई लेनी है और उस कढ़ाई में लगभग एक कटोरी के करीब यहाँ पर नमक का इस्तेमाल करना है। अब इस नमक को जो है हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। दूसरी तरफ हमने जो पोहे ड्राई होने के लिए रखे थे उसमें भी ऑलमोस्ट पानी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन दो चार मिनट तो पोहे को, इसको नमक को भी गर्म होने में लगेगा। तो यहाँ पर नमक को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है ताकि इस नमक का हम अच्छे से इस्तेमाल कर पाएँ। गैस की फ्लेम को थोड़ा तेज़ कर दीजिए ताकि ये जो आ, आ, नमक है वो जल्दी से गर्म हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने पोहे को जो है एक कटोरी में निकाल लिया और ये जो नमक है वो भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब आपको जो है इस गर्म नमक में अब पोहे को डाल देना है। अब आप सोच रहे होंगे कि भला ये कौन सी recipe बन रही है, तो मैं आपको बता दूँ कि ये बहुत ही हेल्दी वाली और बहुत ही टेस्टी वाली recipe बन रही है। थोड़ी देर में आप जब ये recipe देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा और आप भी इसे झटपट से बनाने के लिए लग जाओगे। तो यहाँ पर हमें लगातार इस स्पैचुला को जो है चलाते रहना है ताकि नमक और पोहे जो है आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी कि पोहे को जो है आपको अच्छे से एकदम ड्राई कर लेना है। अगर ये गीले पोहे रह गए तो वो जो नमक है उस पर चिपक जाएगा और ये recipe बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो मैं पोहे को अच्छे से गर्म कर लेती हूँ। तब तक आप मुझे बता दीजिए कि ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, देश की कौन सी कंट्री से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thanks कर सकूँ। पिछला thanks जाता है सुमित कुमार जी को नाहरगढ़ से और समेस्ता जी को जाता है भादरगढ़ से। तो आप भी प्यारे प्यारे से कमेंट कर दीजिए ताकि आपका नाम भी हम अपने अगले वीडियो में ले सकें। तो यहाँ पर जैसे जैसे ये जो पोहे है वो गर्म होते जाएंगे, वैसे वैसे आप देखोगे कि ये जो नमक है वो धीरे धीरे करके नीचे आना शुरू हो जाएगा।
तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस झटपट ही ये recipe बनकर तैयार हो जाएगी। और बाज़ार जब जाते हैं तो ये जो recipe है वो बहुत ही महँगे दामों में मिलती है और ज़्यादा दिन तक चलती भी नहीं है। लेकिन आप इस recipe को जो है बहुत ही आसानी से लंबे समय तक अपने घर पर चला सकते हैं और इसको स्टोर करके रख सकते हैं। जब आपका मन करे आप इसे खा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ये जो आप देख सकते हैं कि पोहे का कलर है वो ऑलमोस्ट चेंज हो गया है और ये पोहे जो है वो बिल्कुल ड्राई हो गए हैं, एकदम क्रंची वाली शेप इनने ले ली है। बस आपको इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को जो है बंद कर देना है और इसी के साथ में इन पोहों को जो है एक छलनी की मदद से जो है छान लेना है। यहाँ पर मेरे पास में ये जो जालीदार बर्तन है उसमें मैंने इसको जो है डाल लिया है ताकि ये जो पोहे है वो ऊपर रह जाए और नमक जो है वो नीचे चला जाए। हालाँकि ये जो नमक है वो अभी पूरे तरीके से नहीं निकलेगा, अभी भी इसमें थोड़ा बहुत नमक होगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि हमें इसका कैसे इस्तेमाल करना है ताकि ये जो नमक है वो सारा का सारा निकल जाए। इसी के साथ में ये जो बचा हुआ नमक था वो भी हम वापस से डाल देंगे कढ़ाई में और इसको थोड़ा सा गर्म करने के बाद में यहाँ पर हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी मूंगफली। मूंगफली को भी आप चाहे तो अच्छे से वॉश कर ले सकते हैं या फिर इसको ऐसे भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर गरम गरम नमक में जो है हम इस मूंगफली को भी अच्छे से भून लेंगे। मूंगफली को भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस झटपट से ही बनकर तैयार हो जाएगी। और मूंगफली के साथ में भी यहाँ पर आप एक दो चीज़ें और ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास में हो तो। तो यहाँ पर मैं आपको आगे बताऊँगी कि इसमें और क्या-क्या डलेगा, लेकिन फ़िलहाल तो हमें मूंगफली को भी जो है अच्छे से भून लेना है। यहाँ पे मूंगफली के साथ में आप काजू का भी इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपके पास काजू है तो, क्योंकि काजू और मूंगफली जल्दी से ही भुन जाते हैं। अब यहाँ पर जो है मूंगफली को हमें पोहे के अंदर डाल देना है और इसको जो है हम अच्छे से मसलेंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा नमक है अब थोड़ी देर में निकल जाएगा। अगर हम हाथ से मसलेंगे तो जो एक्स्ट्रा ऑयल, जो एक्स्ट्रा नमक है वो भी निकल जाएगा। तो मैंने अभी आपको हाथ पर दिखाया कि किस तरीके से हाथों की मदद से अगर हम इसको अच्छे से रब करेंगे तो सारा का सारा एक्स्ट्रा नमक है ये देख सकते हैं कि निकल जाएगा और ये जो recipe है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। तो इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। और अब आप सोच रहे होंगे कि ये recipe बन गई है, तो नहीं, अभी हम इसका एक्स्ट्रा जो नमक है उसको भी छानेंगे और उसके बाद में हम जो नमक है उसका फिर से इस्तेमाल करेंगे। फिर से हम कढ़ाई पर नमक को गर्म करेंगे और उसमें ऐड करेंगे थोड़े से मखाने। अगर आपके पास में मखाने हैं तो यहाँ पर आप मखाने ज़रूर डालिए और साथ ही साथ थोड़े से बादाम डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि जैसे कि मैंने आपको बताया, बाहर की महँगी recipe घर पर बहुत ही आसानी से तैयार हो जाएगी। और फिर से इसका एक्स्ट्रा जो नमक है जो उसको निकाल देंगे और इस बार जो है बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा बादाम में और मखाने में, क्योंकि हमने इसे वॉश नहीं करा है। मखानों को हम अच्छे से वॉश नहीं कर सकते और बादाम भी अच्छे थे तो हमने नहीं करा। अब बादाम और मखाने को डाल देंगे पोहे और मूंगफली में। और यहाँ पर ऊपर से हम जो भी आपके घर में नमकीन पड़ी हो, अगर नमकीन नहीं है तब भी आप स्किप कर सकते हो, जो भी चीज़ पड़ी हो वो आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर आप इसमें चाट मसाला डाल सकते हैं, नमक आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ी सी काली मिर्च डाल सकते हैं क्योंकि पहले ही हमने इसको जो है नम, नमक में भुना था तो उसकी वजह से जो है हल्का हल्का नमक इसमें आ भी गया होगा। अगर फीका लगे तब आप इसमें नमक ज़रूर डालना। तो यहाँ पर थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला हमने डाल दिया और ये देखिए हमारी जो recipe है वो कितनी परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो गई है। अगर आप इसे इंस्टेंट खा रहे हैं तो इसमें प्याज डाल दीजिए, धनिया डाल दीजिए, हरी मिर्ची डाल दीजिए। अगर आप इसे स्टोर करके रख रहे हैं तो इसमें बाद में प्याज डाल दीजिए। तो मैं यहाँ पर सभी के लिए अभी के लिए बना रही हूँ तो आ, मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ, अदरवाइज़ मैं इसको स्टोर करके भी रखती हूँ। तो आज की ये recipe हमारी बनकर तैयार हो गई है। बस सारी चीज़ों को जो है हम झटपट से आ, मिक्स कर लेंगे और इसके बाद में ही हम इसका आगे इस्तेमाल करेंगे। लेकिन पहले हम इसमें थोड़ा सा जो है नींबू भी ऐड करेंगे क्योंकि नींबू से भी जो है काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये देखिए मैंने आपको चला के इसको दिखा दिया है आपके सामने, ये कितनी अच्छी लग रही है। यकीन मानिए खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। बाहर से जो आप महँगी महँगी नमकीन्स वगैरह ख़रीद के लेकर आते हो उससे लाख गुना ये अच्छी है और खाने में भी बहुत ही अच्छी है और साथ ही साथ ये हेल्दी भी है। तो मुझे तो ये recipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye bye friends, take care.